West Indies 2023 one day World Cup नहीं खेलेगी। जी हां, ये सच है। टीम पहली बार वनडे World Cup के लिए क्वालिफाई करने से चूकी है। विंडीज को World Cup qualifiers के सुपर 6 राउंड में Scotland ने हराया। इस टूर्नामेंट के फाइनल में पहुंचने वाली दो टीम्स ही World Cup खेलेंगी और अब West Indies फाइनल नहीं जा पाएगी। West Indies ने 1975 और 1979 में हुए पहले दोनों वनडे World Cup जीते थे, जबकि 1983 के फाइनल में उन्हें भारत ने मात दी थी। World Cup का 13वां एडिशन अब इस टीम के बिना खेला जाएगा। ऐसा पहली बार होगा जब ये Caribbean team one day World Cup नहीं खेलेगी। इससे पहले West Indies ने वनडे सुपर लीग में 9वें नंबर पर फिनिश किया था। इसी के चलते उन्हें World Cup qualifiers खेलने पड़े थे। वनडे सुपर लीग की टॉप 8 टीम्स को World Cup में सीधे एंट्री मिली थी। West Indies को क्वालिफायर्स में जिम्बाब्वे, नीदरलैंड्स, अमेरिका और नेपाल के साथ ग्रुप ए में रखा गया था। इस टूर्नामेंट के दोनों ग्रुप्स की टॉप 3 टीम्स को सुपर 6 में एंट्री मिलनी थी। ये टीम्स क्वालिफाई करने वाली टीम्स के खिलाफ अपने रिजल्ट्स के पॉइंट्स भी साथ लेकर आई हैं। West Indies ने क्वालिफायर्स की शुरुआत अमेरिका और नेपाल के खिलाफ जीत के साथ की थी, लेकिन फिर उन्हें जिम्बाब्वे और नीदरलैंड से मात मिली, यानी अगले राउंड में आते वक्त वो बिना किसी पॉइंट के आए थे, जबकि जिम्बाब्वे अपने साथ 4 और नीदरलैंड्स 2 पॉइंट्स के साथ आई, जबकि ग्रुप बी से श्रीलंका 4 और Scotland 2 पॉइंट्स के साथ आगे आया था। तीसरी टीम ओमान के पास कोई पॉइंट नहीं था। जिम्बाब्वे और श्रीलंका ने सुपर 6 में अपने पहले मैच जीत लिए हैं। अब उनके 6-6 पॉइंट्स हैं, जिसके चलते West Indies को अपने बचे हुए तीनों मैच जीतने थे और वो पहले ही मैच में हार गए। अब अगर वो बचे हुए दोनों मैच में श्रीलंका और ओमान को हरा देंगे तो भी उनके मैक्सिमम 4 ही पॉइंट्स हो पाएंगे और इसके चलते वो टॉप 2 में फिनिश नहीं कर पाएंगे। इसके साथ ही West Indies के पतन में एक पन्ना और जुड़ गया। वो पिछले World Cup तक भी क्वालिफायर्स के जरिए ही जा पाए थे। पिछली बार वो बारिश के चलते प्रभावित हुए मैच के बाद World Cup में पहुंचे थे और उस मैच ने Scotland का नुकसान किया था। ये टीम 2022 T20 World Cup के सुपर 12 तक भी नहीं पहुंच पाई थी।